CEC Feroz Khan ने Ladakh के लिए पर्यटन विजन दस्तावेज के संबंध में बैठक की अध्यक्षता की। समग्र, सर्वसमावेशी दृष्टि दस्तावेज सुनिश्चित करने के लिए कारगिल जिले से संबंधित पर्याप्त डेटा को शामिल करने पर जोर देता है। 29 नवंबर 2021 को कारगिल में Ladakh के लिए पर्यटन विजन दस्तावेज पर प्रतिक्रिया और सुझाव प्राप्त करने के लिए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी पार्षद एलएचडीसी कारगिल फिरोज अहमद खान ने पर्यटन विभाग कारगिल के कार्यकारी पार्षदों और संबंधित अधिकारियों की एक बैठक बुलाई और आज यहां परिषद सचिवालय में पर्यटन हितधारक Ladakh के लिए मसौदा पर्यटन दस्तावेज राष्ट्रीय निवेश संवर्धन और सुविधा एजेंसी इन्वेस्ट इंडिया द्वारा तैयार किया गया है। सामाजिक कल्याण के कार्यकारी पार्षद आगा सैयद हसन अरमान, पर्यटन और ज़ांस्कर मामलों के कार्यकारी पार्षद एरपंचोक ताशी, वर्क्स के कार्यकारी पार्षद सैयद अब्बास रिजवी, स्वास्थ्य के लिए कार्यकारी पार्षद मोहसिन अली, सहायक निदेशक पर्यटन कारगिल आगा सैयद ताहा, सांस्कृतिक गतिविधियों के लिए विशेष अधिकारी कारगिल। बैठक में मोहम्मद अली टाक और All Kargil Travel and Trade Association, Himalayan Sports Organisation Dras के प्रतिनिधियों के अलावा अन्य संबंधित अधिकारियों ने भाग लिया। बैठक के दौरान विजन दस्तावेज में प्रस्तावित विभिन्न कार्य बिंदुओं पर गहन चर्चा और विचार विमर्श किया गया। सहायक निदेशक पर्यटन कारगिल ने एक विस्तृत पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के माध्यम से विजन दस्तावेज में प्रस्तावित कार्य बिंदुओं पर प्रकाश डाला, जिसके जवाब में सीईसी कारगिल, ईसी और पर्यटन हितधारकों ने अपने सुझाव और प्रतिक्रिया दी। CEC Feroz Khan ने बताया कि Ladakh के पर्यटन मानचित्र पर सुरू घाटी और ज़ांस्कर घाटी का प्रमुख पर्यटन स्थलों के रूप में उल्लेख किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि दस्तावेज का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि पर्यटन का लाभ अंतिम मील तक पहुंचे, जो कि प्रशंसनीय है। उन्होंने कहा कि इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए स्थानीय लोगों को विशेष रूप से पर्वतीय अभियानों और अन्य साहसिक कार्यों के मार्गदर्शन के लिए व्यापक प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए। संबंधित गतिविधियां जैसे ice hockey, snow ski, rock climbing, rafting, paragliding, boulder climbing आदि। कारगिल जिले से संबंधित अपर्याप्त डेटा को विजन दस्तावेज में शामिल करने पर चिंता व्यक्त करते हुए सीईसी ने संबंधित को सभी प्रासंगिक डेटा को ध्यान में रखने पर जोर दिया ताकि एक समग्र और सभी समावेशी पर्यटन विजन दस्तावेज सुनिश्चित किया जा सके। सीईसी और ईसी ने सुझाव दिया कि संभावित पर्यटन केंद्रों को दर्शाने वाले मानचित्र पर सुरू घाटी को एक पर्यटन केंद्र के रूप में निर्दिष्ट करने की आवश्यकता है, जबकि जिले के सभी स्थानों पर मैत्रेय बुद्ध की मूर्तियों को चित्रित करने की आवश्यकता है और कुक्शो, हुंडरमन, जबायुल हनीसकोटे आदि गांवों को भी चित्रित किया जाना चाहिए। कारगिल जिले में विरासत गांवों के रूप में प्रतिनिधित्व किया जाएगा। इस बात पर और जोर दिया गया कि भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन आईएमएफ का एक स्थानीय शाखा कार्यालय कारगिल में खोला जाना चाहिए और अंतर्राष्ट्रीय स्कीयरों को पूरा करने के लिए ज़ांस्कर के अलावा कारगिल में हेली स्कीइंग सुविधा भी स्थापित की जानी चाहिए। वेलनेस टूरिज्म से संबंधित कार्रवाई बिंदुओं की सूची में बैठक ने सुझाव दिया कि द्रास और ज़ांस्कर घाटियों में नियंत्रित परिस्थितियों में कोल्ड शावर थेरेपी के केंद्रों का पता लगाया जा सकता है। इसके अलावा Mulbekh hot water springs, Yakshing hot water springs, Dimboshilikachi और अन्य स्थानों को शामिल किया जा सकता है।
सायमोथेरेपी केंद्रों की स्थापना। एलएएचडीसी कार्यकारी परिषद के सदस्यों और पर्यटन हितधारकों द्वारा पहले से प्रस्तावित बौद्ध स्थलों के अलावा हिंदू और इस्लामी आध्यात्मिक स्थलों को शामिल करने के लिए एक बहुधार्मिक आध्यात्मिक सर्किट की स्थापना का सुझाव दिया गया था, जिससे Ladakh में आध्यात्मिक पर्यटन के दायरे का विस्तार हुआ। बैठक का विचार था कि पर्यटन विभाग को भारतीय सेना प्रत्येक वर्ष जुलाई के तीसरे सप्ताह द्वारा समारोहों से पहले की अवधि में कारगिल युद्ध स्मारक द्रास में वार्षिक विजय दिवस समारोह आयोजित करना चाहिए। कारगिल जिले में गुणवत्तापूर्ण आवास सुविधाओं की कमी को ध्यान में रखते हुए यह बताया गया कि केंद्र शासित प्रदेश Ladakh प्रशासन कारगिल में होटलों के विकास के लिए विशेष प्रोत्साहन पैकेज प्रदान कर सकता है ताकि आम जनता को आतिथ्य उद्योग में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। सर्वोच्च स्तर। यह भी सुझाव दिया गया था कि मूलबेक, आपत्ति, कारतसे खार में चट्टानों को काटकर बनाई गई मूर्तियों और द्रास, आर किलमात से ब्यामा खोम्बू, सानी जांस्कर आदि में रॉक नक्काशी को विरासत स्थलों की सूची में शामिल करने की आवश्यकता है। माउंट नन और Kun, Mount Nindam, Mount Naktul, Mount Pinnacle, Mount White Needle, Mount Z एक और जिला कारगिल से अन्य बेरोजगार चोटियों को विशन दस्तावेज में Ladakh में चोटियों की सूची में जोड़ने की आवश्यकता है, जबकि जिला कारगिल से ट्रैकिंग मार्ग हैं दस्तावेज में भी गायब है जिसे शामिल करने की आवश्यकता है, सीईसी और ईसी ने जोर दिया। इस बीच बैठक में इस बात पर भी जोर दिया गया कि विजन डॉक्यूमेंट ड्राफ्टिंग टीम को विजन डॉक्यूमेंट को अंतिम रूप देने से पहले जमीनी हकीकत का मौके पर आकलन करने के लिए कारगिल जिले का दौरा करना चाहिए। सीईसी और ईसी ने यह भी कहा कि जिले में वार्षिक खुबानी उत्सव, UT level food festival, Mamani and flower festival, Mandok Rgyaspa और आर्यन बोनोना फेस्टिवल के उत्सव के लिए एक कैलेंडर होना चाहिए। लिंकीपाल, मनमान, तोलोलिंग, लालुंगला और उम्बाला में स्की ढलानों का विकास, ग्रीष्मकालीन स्कीइंग स्थलों के रूप में उम्बाला और लालुंगला स्की ढलानों की खोज का भी सुझाव बैठक के दौरान शेरबाग से कुर्बाथांग, बरूज अबिचू तक गोंडोला प्रणाली की स्थापना के दौरान दिया गया था। थोंग से कुर्बाथांग और शिलिकचे से टिकटिकमो हिल को भी दृष्टि दस्तावेज में शामिल करने का सुझाव दिया गया था। अन्य सुझावों और इनपुट के अलावा बैठक में माचोई ग्लेशियरों को शामिल करने और ग्लेशियरों और ट्रैकिंग मार्गों की सूची में इसके लिए जाने वाले ट्रैक मार्ग को शामिल करने का आह्वान किया गया। अल्पावधि समय सीमा में आवश्यक सुविधाओं की खोज और स्थापना, प्रोत्साहन और प्रशिक्षण प्रदान करके ट्रैक में सहायता के लिए स्थानीय पोर्टर्स और हॉर्स रियरर्स का पुनरुद्धार, राष्ट्रीय स्थापना द्वारा आगंतुकों को समग्र देशभक्ति का अनुभव देने के लिए हुंदरमन गांव में बाहरी माहौल का विकास, झंडा, संगीत प्रणाली, विभागीय स्मारिका दुकान, व्यू पॉइंट और पत्थर की चिनाई आधारित प्राचीन पारंपरिक भवनों का जीर्णोद्धार, मरम्मत, नवीनीकरण।